आज हम आपके बीच में एक बहुत ही महत्वपूर्ण और बहुत ही संजीदा विषय आपके सामने लेके आए हैं। जैसा कि आपको मालूम है कि एक नई पेंशन पॉलिसी आई है, तो इसलिए आज हम मोटे तौर पे अपने आप को रेस्ट्रिक्ट करेंगे इस डिफेंस रिलेटेड इश्यूज को लेकर। तो आज मेरे साथ हाँ, यहाँ मौजूद हैं हमारे साथी संजीव सिंह जी मीडिया डिपार्टमेंट से, हमारे साथी संदेश सिंगालकर जो वेटरन ऑर्गेनाइजेशन से हैं, नागपुर से आए हैं, हमारे साथ में पश्चिम प्रदेश में काम करने वाले कर्नल सुधीर कुमार, ये भी वेटरन ऑर्गेनाइजेशन से संबंध रखते हैं। इसके साथ साथ जैसा कि आप लोगों को इतला किया गया था कि हमारे साथ मेजर जनरल सतबीर सिंह सेना मेडल, जो इंडियन एक्स सर्विसमैन मूवमेंट और United Front of ex serviceman इसके चेयरमैन हैं, उन्होंने हमारे साथ शिरकत करनी थी आज, लेकिन अचानक उनके गले में समस्या हो गई तो बोल नहीं पा रहे, तो इस वजह से वो नहीं आए। क्योंकि ये मैटर बहुत संजीदा है, पूरे पूरे देश के सैनिकों के सम्मान से जुड़ा हुआ है, तो इसलिए हमने कांग्रेस पार्टी ने as a principal opposition party इसके ऊपर लीड लेते हुए संज्ञान लिया और कांग्रेस पार्टी हमेशा से फौजियों के साथ, देश के सैनिकों के साथ, देश की सुरक्षा प्रणाली के साथ खड़ी है। और इसका संज्ञान लेते हुए हमने वेटरन ऑर्गेनाइजेशंस को Indian ex serviceman league, Indian ex serviceman movement, उनको लिखा कि आप अपना स्टैंड बताइए और साथ में हम आपका साथ देने के लिए और सभी वेटरन ऑर्गेनाइजेशन को साथ देने के लिए तैयार हैं और इसकी लीड लेने के लिए तैयार हैं। तो ऐसे में समय कम था, वेटरन ऑर्गेनाइजेशन ने अपना समर्थन हमें भेजा है, कहा है कि हमारी तरफ से आप बात रखिए, हम आपके साथ हैं। तो साथियों, हमारे बीच में मोदी सरकार ने अपने देश की सेना के ऊपर एक बहुत ही भयंकर सर्जिकल स्ट्राइक की है। बड़ा वक्तव्य है, लेकिन वाकई में यह सर्जिकल स्ट्राइक है। देश का सैनिक जो देश की सरहदों के ऊपर गर्मी में, आंधी में, तूफान में, ठंड में माइनस चालीस पचास डिग्री टेम्परेचर के अंदर खड़ा रहता है, उसके मान और सम्मान को ठेस पहुंचाते हुए मोदी सरकार ने उनके ऊपर एक सर्जीकल स्ट्राईक की है। जब हमारा सैनिक देश के लिए लड़ता हुआ कुर्बान हो जाता है तो देश ने उसके मान और सम्मान को रखने के लिए एक डिसेबिलिटी पेंशन या एक्स ग्रेशिया रिलीफ का प्रोविजन रखा हुआ है। अब एक नई पॉलिसी आई है जिसका नाम है entitlement rules for casualty pension and disability compensation awards to armed forces personnel 2023, जिसका नोटिफिकेशन 21 सितंबर 2023 को जारी किया गया। इसके तहत सबसे पहली चीज मैं आपको यह बताना चाहूंगा कि ये जो पॉलिसी है वो एक गलत पॉलिसी है, सेना के मान सम्मान से खिलवाड़ करने की पॉलिसी है, देश की सुरक्षा प्रणाली से खिलवाड़ करने की पॉलिसी, पॉलिसी है। इसके अलावा इस पॉलिसी के अंदर जो पहला और दूसरा पहरा है, दूसरे पहरे में वो लिखते हैं कि इसके अंदर क्या प्रोविजंस हैं पुराने जिनको उन्होंने संज्ञान में लिया है। अगर कोई भी डिफेंस मैकेनिज्म के अंदर कोई भी कार्रवाई या नोटिफिकेशन जारी किया जाता है उसके लिए गजट नोटिफिकेशन जारी किया जाता है, जिसको पार्लियामेंट के दोनों सदन, लोकसभा और राज्यसभा दोनों से पास किया जाना चाहिए। हमारे डिफेंस सर्विसेज रेगुलेशन एक्ट 1948 उसको by act of parliament pass किया गया था कॉन्स्टिट्यूशन आने के बाद, और कोई भी आर्मी का act, instructions, special instructions, special army orders कोई भी अगर जारी किए जाते हैं तो सबसे पहले लोकसभा और राज्यसभा के अंदर दोनों सदनों में वो पास किए जाते हैं, कैबिनेट कमेटी ऑन सिक्योरिटी से पास किए जाते हैं, उसके बाद ही वो रूल वाकई में लीगल रूल बनता है। इस पॉलिसी को जारी करने के लिए defence ex serviceman welfare department DESW ministry of defence ने इसको जारी किया है। तो ये मेरे ख्याल से किस लेवल तक इसकी परमिशंस ली गई हैं, लेकिन at the outset prima facie ये लगता है कि ये इलीगल और अनटेनेबल पॉलिसी है, और इसलिए देश की वेटरन ऑर्गेनाइजेशंस इस पॉलिसी का पुरजोर विरोध करती हैं और आउटसेट पे और इसका पूरी तरह से खंडन करती हैं और रिजेक्ट करती हैं। इसके खिलाफ हम लीगल एक्शन भी लेंगे। लीगली सुप्रीम कोर्ट के अंदर हम इसका संज्ञान लेते हुए इसके ऊपर क्या लीगल पोजीशन बनती है उसके ऊपर एक्शन लिया जाएगा। साथियों, ये मोदी सरकार का झूठा राष्ट्रवाद है, देशभक्त है, देश की सेना के लिए प्यार है, जो उनको बार बार देश की सेना के ऊपर सर्जीकल स्ट्राइक करने का की प्रेरणा देता है। तो ये झूठा राष्ट्रवाद है। देश के लोगों को बरगलाइए मत, बेवकूफ मत बनाइए कि आप देश की सेना के साथ खड़े हैं, देश के सैनिकों के साथ खड़े हैं, लेकिन आपके जो क्रियाकलाप हैं, जो आपके एक्शंस हैं, वो इसके विपरीत दिखाई देते हैं। पूरी तरह से विरोधाभास है जो वो देश के सामने कहते हैं और जो वो करते हैं। अगर वो देश की सेना के साथ खड़े रहते तो आज वन रैंक वन पेंशन हमें सैनिकों को पूरी तरह से मिल चुका होता। ओआरओपी टू की जो विसंगतियाँ जिस तरह से उन्होंने डाली है, जेसीओआरस की पे और पेंशन को कम करने का काम किया है, वो भी हमारे ऊपर एक सर्जिकल स्ट्राइक है। इसके अलावा नॉन फंक्शनल अपग्रेडेशन जिसकी बहुत पुरानी डिमांड थी, जिसको नहीं इन्होंने किया, वो भी हमारे ऊपर एक सर्जिकल स्ट्राइक है। देश की बहुत सारी ऑर्गेनाइजेशंस हैं जिनको प्राइवेटाइज किया जा रहा है, ऑर्डिनेंस फैक्ट्रीज को प्राइवेटाइज किया जा रहा है। EME electronics and mechanical engineers, जिसका मैं एक सैनिक हूँ, जो एक सुई से लेके और एयरक्राफ्ट तक हर चीज की मैनेजमेंट और मेंटेनेंस का काम करती है। हमारे बिना कोई भी फाइटिंग आर्म्स लड़ाई में नहीं जाता है, क्योंकि कहीं पे भी किसी जगह पे भी रिपेयर मेंटेनेंस की जरूरत पड़ सकती है। तो ऐसी सिचुएशन के अंदर उन्होंने उसको सर्विसेज के बहुत सारे एलिमेंट्स को प्राइवेटाइज करने का काम किया है। देश की कैंटोनमेंट बोर्ड्स को खत्म करने का काम किया है। बासठ कैंटोनमेंट बोर्ड्स को, जो डेढ़ सौ साल पुराने कैंटोनमेंट बोर्ड चल रहे थे, उनको खत्म किया गया है। इन्होंने देश के शॉर्ट सर्विस सैनिकों से जो पाँच साल या दस साल सर्विस करते थे, उनसे उनके बेनिफिट ले लिए हैं। इसी तरह से जो सबसे बड़ा देश की सुरक्षा प्रणाली के साथ प्रहार किया गया है, वो है अग्निपथ या Agniveer scheme. One rank one pension हम मांगते हैं, वो उनके लिए नो रैंक और नो पेंशन। 18 साल में भर्ती 19 साल में भर्ती 22 साल और 23 साल के अंदर रिटायरमेंट 10 लाख 11 लाख का एक्स ग्रेशिया अमाउंट। क्या वो ज़िंदगी चलाएगा? नहीं चलाएगा। क्या उनको मेडिकल बेनिफिट मिलेंगे? नहीं मिलेंगे। अगर इस नौकरी के दौरान उनको डिसेबिलिटी हो जाती है तो क्या उस डिसेबिलिटी को इस पॉलिसी के अंदर कवर किया गया है? नहीं किया गया है। तो अग्निवीर को कैसे डिसेबिलिटी मिलेगी? अगर वो हताहत हो गए या वो शहीद हो गए, शहीद हो गए तो उनको कुछ एक्सग्रेशिया मिलेगा, लेकिन इस डिसेबिलिटी के अंदर, उसके अंदर कोई भी उनका कोई प्रोविज़न नहीं रखा गया है। जो सैनिक किसी वजह से सैन्य शक्ति के अंदर काम करने के लिए इनवैलिड हो जाते थे, हताहत होने की वजह से, घायल होने की वजह से, तो वो सेना के अंदर काम करने के लायक उनको नहीं माना जाता था, क्योंकि मेडिकल कंडीशंस ऐसी थी, तो उनको इनवैलिड आउट किया जाता है। पहले कोई भी सैनिक अगर एक साल में इनवैलिड हो जाता था, सियाचिन में लड़ता लड़ता या हाई ऑल्टीट्यूड में या नॉर्थ ईस्ट में लड़ता हुआ, तो उसके लिए उसके लिए पेंशनरी बेनिफिट्स थे, लेकिन आज वो खत्म कर दिए गए हैं। उसके लिए कम से कम मिनिमम सर्विस कंडीशन लगा दी गई है दस साल। इसका मतलब दस साल से नीचे के सैनिक जो है उनको घायल होने का अधिकार नहीं है। क्या ऐसी स्थिति के अंदर हमारी सेना बिना बोझ के, बिना स्ट्रेस के काम कर पाएगी? नहीं कर पाएगी। तो साथियों, ये बहुत सारे इंपॉर्टेंट प्रोविजंस हैं जो मैं आपको बताना चाहता था। अब डिसेबिलिटी पेंशन जो है हमारी, उसके दो हिस्से हुआ करते थे। एक हिस्सा था सर्विस पेंशन और दूसरा होता था disability and disability element. Service element और डिसेबिलिटी एलिमेंट। जो रेगुलर रेगुलर सर्विस करके शेप वन पूरी तरह से सेहतमंद वापस आते हैं तो उनको सर्विस एलिमेंट मिलता है। और जो लोग डिसेबल हो जाते हैं किसी भी कारणवश, In the line of duty काम करते हुए तो उनके लिए डिसेबिलिटी एलिमेंट दिया गया था। तो ये डिसेबिलिटी एलिमेंट और सर्विस एलिमेंट मिलकर सर्विस टोटल मिलाकर कंबाइंड तौर पे डिसेबिलिटी पेंशन बनाया जाता था। लेकिन आज इन्होंने इस पॉलिसी के ज़रिए डिसेबिलिटी एलिमेंट को खत्म कर दिया है, उसका नाम बदल दिया है, उसका नाम कर दिया है इंपेयर्ड इंपेयरमेंट रिलीफ। जैसे ही आप इसको इंपेयरमेंट रिलीफ कहते हैं तो ये पेंशन ना रह के एक एक्सग्रेशिया अमाउंट होगा जो मंथली मंथली दिया जाएगा, जो पूरी तरह से लीगली भी और सेना के काम काज के खिलाफ है, उनकी लाइन ऑफ़ ड्यूटी के खिलाफ है। इससे रिलेटेड एक और चीज़ आती है, वो है जो डिसेबिलिटी पेंशन है, उसके ऊपर इनकम टैक्स रिलीफ दिया जाता था। जो डिसेबल्ड सोल्जर हैं, उनको डिसेबिलिटी के लिए सरकार ने इनकम टैक्स रूल्स के तहत उनकी पेंशन को पूरी तरह से मान और सम्मान देते हुए उनको इनकम टैक्स फ्री किया हुआ था। लेकिन जैसे ही नाम बदली हुआ, पेंशन से रिलीफ हुआ, तो ऑटोमेटिक इनकम टैक्स के प्रोविज़न के तहत ये automatic cancellation of tax benefits होगा। तो क्या मोदी जी देश के सैनिकों का एक दिया हुआ बेनिफिट, इनकम टैक्स रिलीफ का बेनिफिट वापस लेना चाहते थे और उसके लिए उन्होंने एक ये नई पॉलिसी बनाई जिसके अंदर ऐसे प्रोविज़न डाल दिए कि जो देश मान और सम्मान करते हुए उनको टैक्स रिलीफ देता था, वो खत्म कर दिया गया। सुप्रीम कोर्ट ने भी कहा है कि जब सर्विस कंडीशंस आपने पहले से लेआउट की हुई हैं और आप एक सैनिक को एक मापदंड के तहत शेप वन कंडीशन के अंदर उसको इंडक्ट करते हैं तो शेप वन में ही वो वापस आना चाहिए। अगर शेप वन में वापस नहीं आता तो किसी भी एरिया में उसने काम किया हो तो उसको डिसेबिलिटी का बेनिफिट मिलना चाहिए। ये सुप्रीम कोर्ट की रूलिंग है। और उसको निगेट करते हुए इन्होंने बहुत ही कानूनों को बहुत ही तोड़ मरोड़ कर पेश किया है इसके अंदर, जो कि देश के सैनिकों के मोराल के लिए, देश की सेना के लिए उनके खिलाफ है। इसके साथ साथ मैं आपको दो पैरेलल ड्रॉ करना चाहूँगा, सिविलियन और डिफेंस डिसेबिलिटी सिस्टम के बारे में। सिविलियन डिसेबिलिटी सिस्टम के हिसाब से गुवाहाटी में बैठे हुए कोई भी सेंट्रल गवर्नमेंट के अधिकारी, जवान या कोई भी पर्सनल अगर उसको हार्ट अटैक आ जाता है या कोई भी डिसेबिलिटी हो जाती है, कोई प्रॉब्लम आ जाती है, तो वो कवर होती है उनके डिसेबिलिटी रूल्स के अंदर, जिसके लिए कहा वो एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी वाला, ये एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी पेंशन के ऑर्डर्स है सेंट्रल गवर्नमेंट सर्विसेज के लिए। इसके अंदर हार्ट अटैक जैसी बीमारी जो किसी को भी आ सकती है, स्ट्रेस रिलेटेड इश्यूज कभी भी कॉन्ट्रैक्ट किए जा सकते हैं, तो उसके लिए उन्होंने सेंट्रल गवर्नमेंट सर्विसेज ने सही प्रोविजन किया हुआ है। लेकिन गुवाहाटी में बैठा हुआ या इम्फाल में लड़ाई लड़ता हुआ या अरुणाचल की हाई ऑल्टीट्यूड एरिया में या जम्मू एंड कश्मीर की हाई ऑल्टीट्यूड एरिया के अंदर या इंसर्जेंसी एरिया के अंदर हमारे अगर किसी भी सैनिक को अगर हार्ट अटैक आ जाता है तो वो इस चीज के लिए कवर नहीं होता। तो ऐसी ऐसी विसंगतियाँ इन्होंने डाली हुई हैं। साथियों, आपको एक और बात जानकर हैरानी होगी कि हमारे देश की जो एवरेज लाइफ स्पैन है वो तकरीबन तिहत्तर साल है और हमारे फौजियों का जो लाइफ स्पैन है, एवरेज लाइफ स्पैन है, वो तिरसठ साल है। दस साल। इस दस साल की कॉम्पनसेशन कहाँ है? जब हमारा साथी, हम लोग हाई ऑल्टीट्यूड एरिया के अंदर काम कर रहे होते हैं तो उसका स्ट्रेस का, एनवायरमेंटल कंडीशन का, क्लाइमेटिक कंडीशन का, स्ट्रेन का, पेन का, सबका असर पड़ता है हमारे शरीर के ऊपर। और इसी वजह से हमारी जो एवरेज है, एवरेज लाइफ आम नागरिकों से तकरीबन दस साल कम है। इस दस साल की कॉम्पनसेशन कहाँ है? मोदी जी, मैं सवाल पूछता हूँ आपसे कि आपने क्या इन चीजों का संज्ञान लिया जब ये आपने इनको डिसेबिलिटी पेंशन को जिस तरह से आपने कम कम करने का काम किया, आपने इसका संज्ञान नहीं लिया। आप देश की सेना के बेनिफिट्स को लगातार कम कर रहे हैं। मैं आपको याद दिलाना चाहूँगा, 29 सितंबर 2017 को सर्जिकल स्ट्राइक की गई थी उड़ी सेक्टर के अंदर, और उससे अगले दिन 30 सितंबर को एक मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस से लेटर जारी किया गया, जिसके तहत डिसेबिलिटी पेंशन्स को आधा कर दिया गया। देश ने इस सर्जिकल स्ट्राइक का जो सैनिकों ने की उसका तो बहुत समर्थन किया, मोदी साहब ने उसकी वाहवाही लूटी, लेकिन देश के लोगों ने, देश की सभी ऑर्गेनाइजेशंस ने अगले दिन जारी किए हुए नोटिफिकेशन को गलत ठहराया और उस प्रेशर के अंदर मोदी सरकार को इसको वापस लेना पड़ा और वो लेटर विड्रॉ किया गया। आज मैं आप प्रेस के नुमाइंदों से, मैं आप लोगों से सवाल करना चाहता हूँ कि आप देश के सैनिकों के साथ खड़े हैं या देश की सरकार के साथ खड़े हैं? देश की सरकार अपने सैनिकों को मान और सम्मान ना देकर उनके एक दिए हुए मान और सम्मान के साथ खिलवाड़ कर रही है। मैं मोदी जी से कहना चाहूँगा, अपने उनके कैबिनेट मिनिस्टर से कहना चाहूँगा, अपने बच्चों को हम लोग तीन-तीन महीने की सर्विस काट के आते हैं सियाचिन के अंदर, आप अपने बच्चों को एक महीने के लिए भेज दीजिए, भेजने का कष्ट करें, हिम्मत करें। अगर आपने यह हिम्मत की और उसके बाद अगर उनको कोई डिसेबिलिटी या कोई परेशानी हुई तो हम फिर अगर आपसे, अगर आप ऐसा काम करेंगे, इतना साहस दिखाएँगे, तो हम आपसे ये डिमांड नहीं करेंगे। आप भेज के तो देखिए, लेकिन आप में इतनी हिम्मत और ताकत नहीं है। साथियों, इसके अलावा हमारा स्टैंड बड़ा क्लियर है, सभी वेटरन ऑर्गेनाइजेशंस इस डिसेबिलिटी के खिलाफ हैं। इस डिसेबिलिटी के साथ जो आने वाले और प्रॉब्लम्स हैं, जो मैंने आपको बताया कि डिसेबिलिटी एलिमेंट खत्म होते ही, जैसे ही हमारे सैनिक की डेथ होती है तो ये डिसेबिलिटी एलिमेंट चला जाएगा, जिसको इंपेयरमेंट रिलीफ कहा जाता है, कहा जाएगा आज के बाद। और जो हमारी विधवाएँ हैं, विधवा पेंशन जो फैमिली पेंशन दी जाती है, अगर सौ रुपया पेंशन थी तो सौ रुपया का साठ प्रतिशत उसको कर दिया जाता है जब सैनिक की वेटरन की डेथ हो जाती है। और अगर उसको सौ रुपए के साथ सौ रुपया और डिसेबिलिटी पेंशन मिलती थी तो उसको साठ जमा साठ, एक सौ बीस रुपया विधवा को पेंशन मिलती थी सैनिक के जाने के बाद। आज उसी विधवा को सौ रुपए का जो इंपेयरमेंट रिलीफ है वो खत्म हो जाएगा। सौ रुपए की सर्विस पेंशन जो है उसमें से सिर्फ साठ रुपया मिलेगा, तो उसकी दो सौ रुपए की पेंशन घटकर सिर्फ साठ रुपया रह जाएगी। एक सौ चालीस रुपया परसेंटेज में अलग-अलग रैंक के लिए, अलग-अलग लोगों के लिए अलग-अलग होगा। लेकिन इतना बड़ा रिडक्शन जब आप करोगे तो देश में हाहाकार मचेगा। देश के पूर्व सैनिक सड़कों पे उतरेंगे। आज का सैनिक कल का पूर्व सैनिक होगा और हर सैनिक का मान सम्मान रखना सरकार का काम है। हम अपने सरकार से पूछना चाहते हैं कि क्या आप ऐसी सिचुएशन लाना चाहोगे जिसके तहत आपके पूर्व सैनिक सड़कों पर उतरेंगे, आपके सैनिक के दिमाग में शंका रहेगी कि मैं देश की सरहदों पे खड़ा हूं, कल मेरे को डिसेबिलिटी हो गई तो मेरे जाने के बाद मेरे परिवार का क्या होगा और मेरी इस डिसेबिलिटी पेंशन का क्या होगा, ये इंपेयरमेंट रिलीफ बनने के बाद मेरे ऊपर क्या इसका असर पड़ेगा। ये सवाल बहुत गहन है, आप मीडिया वालों को ये सवाल पूछने चाहिए। और मैं आखिर में कुछ बात कहना चाहूंगा कि कितना फाइनेंशियल इंपैक्ट है इस डिसेबिलिटी सिस्टम का। देश में डिसेबिलिटी सिस्टम का चार हजार करोड़ रुपया देश के एक्सचेकर से जाता है, सिर्फ चार हजार करोड़। इस चार हजार करोड़ रुपए को बचाने के लिए मोदी साहब ने कितना बड़ा गेम रचा है। आठ हजार का जहाज अपने लिए ले सकते हैं, अपने साथियों का, अडानी का एक लाख पंद्रह हजार करोड़ का लोन माफ कर सकते हैं और पता नहीं कितनी कितनी स्कीम चालू कर सकते हैं। देश के सिपाहियों के, देश के सैनिकों के कंधों पर रखकर अपनी देशभक्ति और राष्ट्रभक्ति और अपनी झूठी राष्ट्रवाद की बंदूक चलाने का काम करते हैं, लेकिन अपने देश के सैनिकों के लिए उनके रिटायरमेंट के बाद मान और सम्मान रखने के लिए चार हज़ार करोड़ आपके पास नहीं है। शर्म आती है मोदी सरकार और मोदी साहब आपकर, आपके ऊपर कि आपने अपने देश के सैनिकों को इतना कम आंका, उनको इतना सस्ता आंका कि आज आप चार हज़ार करोड़ उनके ऊपर नहीं खर्च कर पा रहे हैं। आज मुझे रामधारी सिंह दिनकर जी की एक रचना रश्मि रथी, जिसमें वो एक दृश्य के बारे में ज़िक्र करते हैं, जब श्री कृष्ण पांडवों को संदेशा लेकर दुर्योधन के पास जाते हैं और उनसे न्याय के नाम पर पाँच गाँव मांगते हैं तो दुर्योधन वो पाँच गाँव भी नहीं दे सका। और दुर्योधन हरि को बांधने का आदेश देते हैं। इस दृश्य के बारे में कवि ने बड़े अच्छे शब्दों में कहा है। हमारे चार हज़ार करोड़ इसी दृश्य के रूप में आप देख सकते हैं। तो कवि ने कहा है, दुर्योधन वह भी दे ना सका, आशीष समाज की ले ना सका, उल्टे हरि को बांधने चला, जो था असाध्य वह साधने चला। जब नाश मनुज पर आता है तो पहले विवेक मर जाता है, पहले विवेक मर जाता है। मोदी जी, इन बातों के ऊपर ध्यान दीजिए कि आप अपने विवेक को दोबारा से जागृत करिए और देश के सैनिकों को उनका मान और सम्मान देने का काम करें। एक और बात मैं अंग्रेज़ी की कहावत है, कहना चाहूँगा और आप लोग अपने जहन में बिठा लीजिए कि जब भी कभी देश में, देश की सरहदों पे फौजियों की ज़रूरत पड़ती है तो एक अंग्रेज़ी कहावत है, God and soldiers are remembered only in danger. उनको सिर्फ़ दुख में ही याद किया जाता है। Danger past, God is forgotten and soldier is slighted. भगवान को भूल जाते हैं और देश के सोल्जर को कम आंकना शुरू कर देते हैं। ये हमारे देश की मोदी सरकार की एक बहुत बड़ी सर्जिकल स्ट्राइक थी सैनिकों के ऊपर, पूर्व सैनिकों के ऊपर और देश की सुरक्षा प्रणाली के ऊपर। हम इसका पुरजोर विरोध करते हैं और सड़कों पर और हर जगह पर इसका विरोध करेंगे और हम सरकार से डिमांड करते हैं कि बिना विलंब के इस डिसेबिलिटी इंपेयरमेंट सिस्टम को, इस नई पॉलिसी को इमीडिएटली इसको वापस लिया जाए और अगर वापस नहीं लिया जाएगा तो हम इसके खिलाफ देश भर में आंदोलन करेंगे और आपको मजबूर करेंगे कि आप इसे वापस करें। मोदी जी, मैं आपको फिर यकीन दिलाना चाहता हूं कि देश के सैनिक देश के लिए लड़े हैं, देश के लिए लड़ने के लिए तैयार हैं। हमें एक ही चीज आती है, लड़ना आता है अपने देश के लिए, अपने हकों के लिए, अपने मान और सम्मान के लिए हम लड़ेंगे। और 2024 में भी लड़कर अपनी वोट और चोट की जोर से आपको याद दिलाएंगे कि देश के सैनिक आपको इस मगरूर सत्ता से बेदखल करने का काम करेंगे। जय हिंद।